आज की कहानी सुभद्राकुमारी चौहान के द्वारा लिखी गई कदम्ब के फूल। भौजी, लो मैं लाया। सच ले आए? कहाँ मिले? अरे बड़ी मुश्किल से ला पाया भौजी। तो मजदूरी ले लेना, क्या दोगी? तुम जो मांगो। पर मेरी मांगी हुई चीज़ मुझे दे भी सकोगी? क्यों ना दे सकूंगी? तुम मेरी वस्तु मेरे लिए ला सकते हो तो क्या मैं तुम्हारी इच्छित वस्तु तुम्हें नहीं दे सकती? नहीं भौजी, ना दे सकोगी। फिर क्यों नाहक कहती हो? अब तुम ही ना लेना चाहो तो बात दूसरी है, पर मैंने तो कह दिया कि तुम जो मांगोगे मैं वही दूंगी। अच्छा, अभी जाने दो, समय आने पर मांग लूँगा। कहते हुए मोहन ने अपने घर की राह ली। दूर से आती हुई भामा की सास ने मोहन को कुछ दोने में लिए हुए घर के भीतर जाते हुए देखा था, किंतु वह ज्यों ही नज़दीक पहुंचे, मोहन दूसरे रास्ते से अपने घर की तरफ जा चुका था। वे मोहन से कुछ पूछ ना सकी, पर उन्होंने यह अपनी आंखों से देखा था कि मोहन कुछ दोने में लाया है, किंतु क्या लाया है यह ना जान सकी। घर आते ही उन्होंने बहू से पूछा, मोहन दोने में क्या लाया था? भामा मन ही मन मुस्कुराई और बोली, मिठाई। बुढ़िया क्रोध से तिलमिला उठी, बोली, इतना खाती है, दिन भर बकरी की तरह मुंह चला ही करता है, फिर भी पेट नहीं भरता। बाजार से भी मिठाई मगा मगा के खाती है। अभी मैं ना देखती तो क्या तू कभी बतलाती? भामा मुस्कुराते हुए, तो बतलाती क्यों? कुछ बतलाने के लिए थोड़े ही मंगवाई थी। क्यों, क्या मैं घर में कोई नहीं हूँ? तेरे लिए तो मिठाई के लिए पैसे हैं। मैं चार पैसे दान दक्षिणा के लिए मांगू तो सदा मुंह से ना ही निकलती है। तेरा आदमी है तो मेरा भी तो बेटा है, क्या उसकी कमाई में मेरा कोई हक नहीं? मुझे तो दो चार सूखी रोटी छोड़कर कुछ भी न नसीब हो, और तू मिठाई मगा मगा के खाए। कर ले जितना तेरा जी चाहे, भगवान तो ऊपर से देख रहा है, वह तो सज़ा देगा ही। मुस्कुराते हुए, क्यों कोस रही हो माँ जी? मिठाई एक दिन खा ही ली तो क्या हो गया? अभी रखी है, तुम भी ले लेना। चल रहने दे, अब इन मीठे पुचकारों से किसी और को बहकाना। मैं तेरे हाल सब जानती हूँ। तू समझती होगी कि तू जो कुछ करती है वह कोई नहीं जानता। मैं तो तेरी नस नस पहचानती हूँ।
दुनिया में बहुत सी औरतें देखी हैं, पर सब तेरे तले तले। भामा फिर मुस्कुराते हुए, सब मेरे तले तले ना रहेंगी तो करेंगी क्या? मेरी बराबरी कर लेना मामूली बात नहीं है। मैं ऐसी वैसी थोड़े हूँ। चल चल, बहुत बड़प्पन ना बघार, नहीं तो सब बड़प्पन निकाल दूंगी। भामा अब कुछ चिढ़ गई थी, बोली, बड़प्पन कैसे निकालोगी माँ जी, क्या मारोगी? माँ जी को और भी क्रोध आ गया और बोली, मारूंगी भी तो मुझे कौन रोक लेगा? मैं गंगा को मार सकती हूँ तो क्या तुझे मारने में कोई मेरा हाथ पकड़ लेगा? मारो, देखो कैसे मारती हो। मुझे वह बहू ना समझ लेना जो सास की मार चुपचाप सह लेती है। तो क्या तू भी मुझे मारेगी? बाप रे बाप, इसने तो घड़ी भर में मेरा पानी उतार दिया, मुझे मारने कहती है। आने दे गंगा को। मैं कहती हूँ कि भाई तेरी स्त्री की मार सहकर अब मैं घर में ना रह सकूँगी। मुझे अलग झोपड़ा डाल दे, मैं वहीं पड़ी रहूँगी। जिस घर में बहू सास को मारने के लिए खड़ी हो जाए वहाँ रहने का धर्म नहीं। यह कहते माँ जी जोर जोर से रोने लगी। भामा ने देखा कि बात बहुत बढ़ गई, अतः वह बोली, मैंने तुम्हें मारने को तो नहीं कहा माँ जी, क्यों झूठ मूठ कहती हो? हाँ, मैं मार तो चुपचाप किसी की ना सहूंगी, अपने माँ बाप की नहीं सही तो किसी और की क्या सहूंगी। चुपचाप ना सहेगी तो मुझे भी मारेगी ना, वही बात तो हुई। यह मखमल में लपेट लपेट कर कहती है, तो क्या मेरी समझ में नहीं आता? माँ जी के जोर जोर से रोने के कारण आसपास की कई स्त्रियां इकट्ठी हो गईं। कई भामा की तरफ सहानुभूति रखने वाली थीं, कई माँ जी की तरफ। पर इस समय माँ जी को फूट फूट कर रोते देखकर सबने भामा को ही भला बुरा कहा। सब माँ जी को घेर कर बैठ गईं। भामा अपराधिनी की तरह घर के भीतर चली गई। भामा ने सुना माँ जी आसपास बैठी हुई स्त्रियों से कह रही थीं, आप तो दोना भर भर मिठाई मंगा मंगा कर खाती हैं और मैंने कभी अपने लिए पैसे धेले की चीज़ के लिए भी कहा तो फौरन ही टका सा जवाब दे देती है। कहती है पैसे ही नहीं है। इसके नाम से पैसे आ जाते हैं, मेरे नाम से कंगाली छा जाती है। किसी भी चीज़ के लिए तरस तरस के मांग मांग के जेब घिस जाती है।
तब जी में आया तो ला दिया, नहीं तो कुत्ते की तरह भौंकते रहो। यह मेरा इस घर में हाल है। आज भी दोना भर मिठाई मंगवाई है। मैंने ज़रा ही पूछा तो मारने के लिए खड़ी हो गई। कहती है, मेरे आदमी की कमाई है, खाती हूँ। किसी के बाप की खाती हूँ क्या? उसका आदमी है तो मेरा भी तो बेटा है। उसका बारह आने हक है तो मेरा चार आने तो होगा ही। पड़ोस की एक दूसरी बुढ़िया बोली, राम राम, यही पढ़ी लिखी होशियार है। पढ़ी लिखी है तो क्या हुआ, अक्ल तो कौड़ी के बराबर नहीं है। तुमने भी नौ महीने पेट में रखा बहन, तुम्हारा तो सोलह आने हक है। बहू को बेटा माँ के लिए लाता है, वह तुम्हारे पैर दबाने और तुम्हारी सेवा करने के लिए है। हमारा नंदन तो जब तक बहू मेरे पैर नहीं दबा लेती, उसे अपनी कोठरी के अंदर ही नहीं आने देता। अपना ही माल खोटा हो तो परखने वाले का क्या दोष बहन। बेटा ही सपूत होता तो बहू आज मुझे मारने दौड़ती। गंगा प्रसाद गांव की प्राइमरी पाठशाला के दूसरे मास्टर की जगह के लिए उम्मीदवार थे। साढ़े सत्रह रुपये महावर की जगह के लिए बेचारे दिन भर दौड़ धूप करते। इससे मिल उससे मिल, ना जाने किसकी किसकी खुशामद करनी पड़ती थी। फिर भी नौकरी पाने की उन्हें बहुत कम उम्मीद थी। इधर वे कई मास से बेकार बैठे थे। भामा के पास कुछ जेवर थे जो हर माह गिरवी रखे जाते थे और किसी प्रकार काट कसर करके घर का खर्च चलता था। भामा पैसों को दांत तले दबाकर खर्च करती। सास और पति को खिलाकर स्वयं आधे पेट ही खाकर पानी से ही पेट भरकर उठ जाती। कभी दाल का पानी ही पी लिया करती, कभी शाक उचलकर ही पेट भर लिया करती। रुपए पैसों की तंगी के कारण घर में प्रायः रोज ही इस प्रकार कलह मची रहती है। जब गंगा प्रसाद जी दिन भर की दौड़ धूप के बाद थके हारे घर लौटे, तब शाम हो रही थी। आंगन में उनकी माँ उदास बैठी थी। बेटे को देखा तो नीची आंखें कर ली, कुछ बोली नहीं। गंगा प्रसाद अपनी माँ का बड़ा आदर करते थे, उनका बड़ा ख्याल रखते थे।
जिस बात से उन्हें जरा भी कष्ट होता, वह बात वे कभी न करते थे। माँ को उदास देखकर वे माँ के पास जाकर बैठ गए। प्यार से माँ के गले में बाहें डाल दी। पूछा, क्यों माँ, आज उदास क्यों है? क्या कुछ तबीयत खराब है? नहीं, अच्छी है। कुछ तो हुआ है, माँ तो उदास है। अब माँ जी से ना रहा गया। फूट फूट के रोने लगी। बोली, कुछ नहीं, मैं आदमी औरत में लड़ाई नहीं करवाना चाहती। बस इतना ही कहती हूँ कि अब मैं इस घर में ना रह सकूँगी। मेरे लिए अलग झोपड़ा बनवा दे, वहीं पड़ी रहूँगी। जी में आवे तो खर्च भी देना, नहीं तो मांग के खा लूँगी। क्यों माँ, क्या कुछ झगड़ा हुआ? सच सच कहना। आज ही क्या है, यह तो तीसों दिन की बात है। तेरी घरवाली ने मोहन से मिठाई मंगवाई। वह दोना भर मिठाई मेरे सामने लाया। मैं ज़रा पूछने गई तो कहती है, हाँ मंगवाती हूँ, खाती हूँ, अपने आदमी की कमाई खाती हूँ, कुछ तुम्हारे बाप का तो नहीं खाती। जब मैंने कहा कि तेरा आदमी है तो मेरा भी तो बेटा है, उसकी कमाई में मेरा भी हक है, तो कहती है कि तुम्हारा हक जब था तब था, अब तो सब मेरा है। ज़्यादा बोलोगी तो मार के घर से निकाल दूंगी। तो बाबा तेरी औरत है, तू ही उसकी मार से, मैं मांग के पेट भले ही भर लूं, पर बहू के हाथ की मार न खाऊंगी। गंगा प्रसाद अब ना रह सके, बोले, बहू तुझे मारेगी माँ, मैं ही ना उसके हाथ पैर तोड़ दूंगा। कहते हुए हाथ में लकड़ी उठाकर बड़े गुस्से से भीतर गए। भामा को डांट कर पूछा, क्या मंगवाया था तुमने मोहन से? गंगा प्रसाद के इस प्रश्न के उत्तर में कदम के फूल थे भैया, कहते हुए मोहन ने घर में प्रवेश किया। तब तक भामा ने दोना उठाकर गंगा प्रसाद के सामने रख दिया था। दोने में आठ दस पीले पीले गोल गोल बेसन के लड्डुओं की तरह कदम के फूलों को देखकर गंगा प्रसाद को हंसी आ गई। मोहन ने दोने में से एक फूल उठाकर कहा, कितना सुंदर है यह फूल भौजी। अगर आपको आज की कहानी सुभद्राकुमारी चौहान के द्वारा लिखी गई पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में बताएं आपको कहानी कैसी लगी। तब तक के लिए thank you for watching. जय हिंद।